Share market को समझने के लिए, आगे क्या होने वाला है ये प्रिडिक्ट करने के लिए उसके ट्रेंड्स को समझना बहुत ज़रूरी है। ट्रेंड्स जैसे कि चार्ट्स, ग्राफ्स एंड उसके जो पैटर्न्स हैं उसके बारे में आपको नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। और जब आप ये सब समझने लगेंगे तभी तो आप बता सकते हैं या समझा पाएंगे कि मार्केट इस बार नीचे जाने वाला है या फिर ऊपर उठने वाला है। इस हिसाब से ही तो आप अपने पैसों को शेयर्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो अगर आपको भी इन सब में इंटरेस्ट है then Chalaang है ना अब आपके साथ में। आज हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप शेयर मार्केट के पैटर्न को समझ सकते हैं। Hello and welcome to Chalaang. अब अपने पैशन को लगाओ पंख। शेयर मार्केट चार्ट में अलग अलग टाइप के चार्ट्स होते हैं, जैसे कि डेली बार चार्ट्स। इन चार्ट्स के थ्रू आपको कोई भी स्टॉक का प्राइस, जिसमें क्लोजिंग प्राइस है, ओपनिंग प्राइस है, हाईएस्ट एंड लोएस्ट प्राइस है जो उन्होंने टच किया है उस पूरे दिन में, ये सब पता चल सकता है। तो चार्ट में जो भी वर्टिकल लाइंस होती है ना, वो डिनोट करता है रेंज को, और जो भी हॉरिजॉन्टल लाइंस होती है वो डिनोट करता है प्राइस को। इसके बाद के चार्ट की अगर हम बात करें तो आता है हेड एंड शोल्डर। ये चार्ट पैटर्न सिग्नल करता है सिक्योरिटी मूवमेंट्स को। अपवर्ड मूवमेंट्स पर टॉप फॉर्म होता है, इसका मतलब ये है कि अपवर्ड ट्रेंड खत्म होने वाला है। और चार्ट का जो बॉटम लाइन है, जो बॉटम शो करता है, वो reverse in a down trend को शो करता है। इसके बाद का जो चार्ट आता है वो है कैंडल स्टिक चार्ट। ये चार्ट शो करता है price related data in a different format. ये चार्ट दो पार्ट में डिवाइड होता है। पहला होता है कि जो चार्ट का जो थिन लाइन शो करता है वो price range from high to low, और दूसरी तरफ का जो रियल बॉडी है वो बताता है difference between the opening and the closing price. इसके बाद का जो चार्ट आता है उसे बोलते हैं लाइन चार्ट। लाइन चार्ट से आपको हर दिन का क्लोजिंग प्राइस पता चलता है। चलिए, ये तो बात हो गई डिफरेंट डिफरेंट चार्ट्स की। अब हम बात करते हैं how to read stock market patterns. अगर आपको जिस भी कंपनी के बारे में इंफॉर्मेशन जानना है उस कंपनी का चार्ट आपको देखना होगा। चार्ट आइडेंटिफाई करने के लिए आपको टॉप पर सिंबल या टिकर डेजिग्नेशन देखना होगा, स्पेसिफिक टाइम फ्रेम चूज करना होगा। अलग अलग टाइम स्केल चूज करने से आपको short term and long term को ट्रेंड को आइडेंटिफाई आप कर सकते हैं। इसके बाद चेक the summary की। समरी की आपको बताएगा कि न्यूमेरिकल वैल्यूज जिससे आप आसानी से रीड कर सकते हैं। चार्ट में अपर पार्ट को स्टॉक प्राइस में जो भी चार्जेस होते हैं वो बताते हैं, और अलग अलग प्राइजेस जो होते हैं वो अलग अलग कलर्स के होते हैं। अगर आपको मार्केट के मोमेंटम के बारे में पता करना है तो आपको नीचे जो कलर बार होता है, कलर कोडेड होते हैं, उन्हें देखना होगा। हाँ, मगर उन बार्स के जो कलर्स होते हैं वो फिक्स नहीं होते, इसलिए ध्यान से उन्हें आपको देखना होता।
ऐसे बहुत सारे पैटर्न्स हैं जो आप एक चार्ट में देख सकते हैं, पता कर सकते हैं, बट आपको बस करना है प्रैक्टिस थोड़ी सी। All you need is a practice. Share market और उसके पैटर्न को समझना इतना आसान नहीं है, पर अगर आप में पैशन है, लगन है और आप नंबर्स को समझ सकते हैं, कैलकुलेशन को समझ सकते हैं और प्रैक्टिस अगर आप कर सकते हैं तो इसके बाद आप इसके ट्रेंड को बड़ी आसानी से समझ पाएंगे। एंड don't worry, Chalaang तो आपके साथ है ही है। आप Chalaang के शेयर मार्केट कोर्स में इनरोल कर सकते हैं और शेयर मार्केट के बारे में जान सकते हैं और सीख सकते हैं। बाकी की जानकारी आप हमारी वेबसाइट से ले सकते हैं, which is www.thechalaang.com।